आपको चाहिए तो मातिरन में आओ ये है टॉय ट्रेन का इंजन तो मुझे टॉय ट्रेन दीख गई है तो मैं आपको दिखा जेता हूँ हाई गाईज वेलकम बैक टू मा यूट्यूब चैनल तो दोस्तो इस समय में हूँ मातिरान में मातिरान भारत का सबसे छोटा हिल सेशन है और साति साथ ये भारत का एक मात्र आटो मोबाईल फ्री स्टेशन है तो ऐसी बहुत सी जनकारी में आपको मातिरान के बारे में गूम सकते हो माथे रान आपका कितना खर्चा हो सकता है तो ये वीडियो आप पूरा एंट टक देखना तो चलो फिर वीडियो को शुरू करते हैं और माथे रान को एक्स्प्लोर करते हैं माथे रान एक हिल्स्टेशन है जो महराष्ट के राइगर डिस्टिक के करज़त तालुका में आता है माथे रान भारर का सबसे छोटा हिल्स्टेशन है और एक मात्र आटो मोबाइल फ्री हिल्स्टेशन है माथे रान बारिश के दिनों में बहुत ही खुपशुरत दिखता है और उसकी खुशुत्ति वो देखने के लिए आपको मातेरान जरूर आना चाहिए मातेरान आने के लिए जो नजजी की रेलेश्टेस्टन है वो है नेरल का तो नेरल पहुचना बहुत ही आसान है आप मुंबई में लोकल ट्रेन पकड़ के आराम से नेरल पहुच सकते हो अगर आप पूने से आ रहे हो तो आप एक्सपेस ट्रेन पकड़ के करज़त आ सकते हो करज़त से फिर लोकल ट्रेन पकड़ के नेरल आ सकते हो अगर आप कहीं दूर से आ रहे हो तो बेश टेकि आप करल्यान पोच जाओ और करल्यान तो बहुत बड़ा स्टेशन है वहाँ पर बहुत सारी एक्सपेस ट्रेन रुखती है और वहाँ से आप ट्रेन पकड़ के लोकल आप नेरल आ सकते हो अभी नेरल से माथे रान कैसे जाना है वह आपको मैं गाइड करता हूँ अभी मैं नेरल स्टेशन के बाहर नहीं आया हूँ मैं अभी यहाँ पर आया हूँ आपको दिखाने के लिए यह जो आप मेरे पिछे देख सकते हो यह है टॉय ट्रेन का इंजन यानि कि माथे रान में टॉय ट्रेन चलती है जो कि बहुत ही फेमस है तो आप नेरल से सीधा माथे रान जा सकते हो टॉय ट्रेन है डायरेक यहां से वहाँ जाने के लिए बट अभी वह बंद है क्योंकि construction का काम चालू है पहले चलती थी पिसले 3-4 साल से बंद है बट जल्दी वह काम complete हो जाएगा तो आप नेरल से सीधा माथे रान आप पोछ जाओगे वायर टॉय ट्रेन जैसे आप इस्टेशन के बहार आगे तो यहाँ पे आपको मार्केट दिख जाएगा और यहाँ पे बहुत सारे आपको होटल मिल जाएगे तो आप कुछ खापी सकते हो और दूसरी बात की यहाँ पे माथे रान में क्या बोलते है नेटर का इसू रहेगा तो आप यहाँ स आप सकते हैं पुरा टैक्सी स्टैंड है अभी आज से चाह साल पहले तीन साल पहले एटी रुपीस था लॉक्डाउन के बाड़ हंडेड रुपीस हो गया और हंडेड रुपीस पर पर स्टन आपको बड़े आसानी से आल्ल टाइम कभी भी मिल जाएगा टैक्सी बगटते हैं और चलते हैं माते दन तो अभी हम लोग पहुच चुके हैं दस्तुरी नाका तो दस्तुरी नाका वह जगह है जहां तक आप गाड़ी आपको छोड़ेगा या तो आप खुद की गाड़ी से भी आवगे तो आपको यह तरह आना पड़ेगा आप दस्तुरी नाका में अ दिख रहे आपको और पार्किंग एरिया का अलग-अलग चार्जर से जो यहाँ पर दिया गया है इसे कि आप देख सकते हो दोन चक्क यानि की टू विलर 30 पूर विलर 50 और बड़ा वहाँ आ रहेगा तो 80 रुपीस और इसका चेक आउट टाइम है सुबह 8 बजे और इसका ए सब्सक्राइब है तो बहुत जाला गर्दी होती है पर टेंशन बन लिजिए पार्किंग आप आराम से कर पाओगे बहुत जगह है यहाँ पर अभी हम चलते हैं माथिरान में तो यहां से हम अंदर जाएंगे माथिरान के और यहां पर टिकेट काउंटर है तो टिकेट लें सब्सक्राइब करना पड़ा है यहां पर टिकेट काउंटर के बगल में यहां पर एक मैप दिया गया है जिसका फोटो ले सकते हो और मैं आपने जितने भी पॉइंट से मातिरान में घुमने के लिए उस सब वहां पर बताएंगे डारेक्शन के साथ तो आपको हम करेगा औ और अभी हम लोग चल के जा रहे हैं यह देखिए यहां से इंट्री होती है कि इतना खुबसुरर लग रहा है वाव रार को यहां पर लाइटे चलती है मातिरान का आप क्लाइमेट देखिए बहुत ही धंड़ा है अभी और इस टाइम पर सब जगे फॉगी फॉग है विज सामने का हाद में आपको ठीक से दिख रहा चलते हुए तो यह कुछ क्लाइमेट ऐसा है और ऐसा लगता तो है बारिश होगी होगी तो बारिश अच्छी बात है महन बात है कि जितने भी पॉइंट है वहां से भी देखने को मिले तो मज़ा आ जाए तो यहां से माधिरान ज ले सकते हो अनिकि यह जो स्टेशन है अपके ओगे हो है अमन लॉझ अमन लॉझ से माधिरान के लिए टॉय टॉय ट्रेन चलती रहती है तो आपो इस्ट्रे आप भी ले सकते हो और इधर पे टाइमिंग में सुभे 8-14 की वाइलि ट्रेन और उसके बार 9-55 की सब्सक्राइब दो आपको लेना है तो आप ले सकते हो और टिकेट प्राइज है फर्स क्लास का टिकेट प्राइज है 305 और सेकेंड प्राइज है सेकेंड क्लास का है 45 और बच्चों लोगा 180 और 30 तो कापी सस्ता है महेंगा नहीं है तो आप जा सकते हो मैं तो चल के जाने वाला हूँ अभी जो आप देख रहे हो यह है अमोन लॉज जो की टॉय ट्रेन का एक रेलवे स्टेशन है और यहीं से ट्रेन जाती है मातेरान तो ज चल के जाओंगा तो आदे घंटे में पोच जाओंगा अगर आपको मातेरान चल के कवर करना है तो आप भी कवर कर सकते हो क्योंकि आपको सिप चलना है चड़ना बिल्कुल नहीं है वह आपके उपर है और क्लाइमेट देखो पूरा फॉगी फॉगी वह रख है यह अमन ल अगर आप मातेरान तक चल के जा रहे हो अमन लॉस से अगर आप सोच क्या रस्ता मुझे मिलेगा या मैं भटक जाओंगा डरने की कोई बात नहीं है आपको जो आमन लॉस का जो ट्रेन है जहां से चलती है यह एक ट्रैक को फॉलो करना है यह एंट टक जाता है मातेरान नह नंबर को फॉलो करके आपको जाना है मातेरान ने तो ऐसे आप यहां से किसी से भी पूछ सकते हो बहुत लोग आपको रस्ता में मिलते रहेंगे दुकानी भी रेती राइट से भी आप पूछ सकते हो तो आप बिल्कुल डरो मत अगर आप अकेले भी हो जैसे मैं अकेला सकते हो चल के कोई घाय मत करो खाली आपको बंदर उसे सावदान रहना है बंदर वो थे यहां पर उनके सामने कुछ खाए ना या फिर आप बैग साइड में रखके ऐसा आराम से ना बेटे बैग हमेशा आपने पास रखी रहे परना वह बंदर लोग आएंगे आपका इनमें इनच करना है सब्सक्राइब आपको कि शिर्च झाध मेन टोठिय करना है अगर आप आप रुखना कर सकते हो ओर आप माहां तयम कर च्रीख और जीक दिया ठ्रभा तो इनका कॉंझते क्निटक्पर होटेλ बुक कर सकते हो तो अभी मैं जा रहा था माधे तो मुझे तो मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए, यह हेट्रोड टेंड तो फाइनली हम लोग पोच चुके हैं माथेरान, यह है माथेरान का स्टेशन, यहां तक ट्रेन आती है, और जिसे कि आप देख सकते हूँ कि जो नेरल स्टेशन के यहां पर जो इंजन था, सेम वेसा ही इंजन यहां पर भी रखा है, और यहीं स्टेशन देखिए, पुरा फ माथेरान इस्टेशन के बगल में ही, यहां पर आपको पुरा मार्केट दिखेगा है, यह है बाजार पेट, यहने कि माथेरान का मार्केट है यहां पर, तो यहां पर आपको कुछ खाना पीना यह खा सकते हो, यहां पर आप शॉपिंग भी कर सकते हो, और यहां पर आपको हूं एक एक और आपको दिखाता हूं माधरान में कौन-कौन से पॉइंट कहां पर है उसका मैप यहां पर दिया गया है जैसे कि आप देख सकते हो यह पूरा पॉपर है और यहां पर आपको हॉस्स राइड करना है तो उसका एक घंटे का पास्तो रुपे भी है इतने सब फॉगी है नजाने फॉग कब क्लीन होगा पूरा फॉगी फॉगी दिख रहा है इस समय पर मेरे अलावा यहां पर कोई नहीं है कापी अच्छा लग रहा है चलो व्यू नहीं तो कम से कम शांती तो मिल रहे है यहां पर अभी आप देख रहे हो चोग पॉइंट तो चोग पॉइंट के कुछ डोन शॉट इंजोई कीजिए अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ वह है ओन ट्री हिल पॉइंट जो की काभी खुबसूरत है तो इसके डोन शॉट इंजोई कीजिए जितने भी पॉइंट से मातिरान के वह सम मतलब पूरा वेल डारेक्शन दिया गया है तो आपको जाला कंफिज नहीं होगा तो भी अगर कुछ आपको डाउट आता है तो आप यहां पर किसी से भी पूछ सकते हो और आपको सिर्फ चलना पड़ता है चड़ना ने पड़ता है अगर आप चाहें तो घोड़ी से भी इसारे पॉइंट खौर करा सकते हो अभी जो प्लेस पर में हूँ यह है शार्लेट लेक और यह लेक का ही पानी मातिरान को जितने भी लोग ने तो उनको सप्ड़ा होता है तो इसमें उत्रेना प्लस की अभी बारिस नहीं हुई नह अगर इसके आगे बहुत सारे पॉइंट है जैसे की मलंग पॉइंट है अपको बचाता हूं यहां पर फॉग बहुक्त है क्लीन नहीं हुआ है तो मिरे पास जितने भी क्लीन फुटेज्च है अभी के या पहले के ऊसर में डाल लूँगा अभी वेशॉय करना आप तब ही ह हो रहा है शायर आपको आवाजना आ रही हो बट हो रहा है एक बर फिर से विदूर आ रही है तो दोस्तों आप यहां पर खड़े हो कि पोटो निकाल सकते हो इनका फ्राइज है यहां पर कितना है सिंगल 10 रुपीज कपल 10 रुपीज सब 10 रुपीज है तक पोटो आपको अपने फोन से लेना है यह सटावटे इनकी तरफ से अगर आपकी शादिव ही आपने मुन जाने का सोच रहें तो आपको कई तो दोस्तों अभी मैं पहुच चुका हूँ लुईसा पॉइंट और यहां से फाइनली कुछ व्यू देखने को मिल गया है और घट चुका है यह देखिए लुईसा पॉइंट से खतर लग लगा रहा था तो अभी फॉइंग हो रहा है और आप देखिए क्लीन उनला खत्र नक भी हो गया है वाव देखिए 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 फॉइंट लगारीगा में आ गया है आपि सोर्ग से हवा बेती है अभी मैं आ चुका हूँ मलंक पॉइंट पे तो अलग और लुईसा पॉइंट है ना वह दोनों अक्ल भल मीं इंट से आपको लुट 사शा पोईंट अको इसलोंड को तो आशे क्ली मतलब है टीके है फिम्हाई में क्लीनी थे यहां से कैसा वींट दिखता है वह माँ पता जता हूं और से और मलंग को दिसको इस je को इस लिए ब क्योंकि यहां से जो मलंग गड़ तरने समने दिखते दकल ए करके नहीं डिखेगा एक अगर आप आओके नीडर पॉकुषिल सयकर तो कि इसमा यह आप और की मजख़म्ग के था करनें रिखेगा है माथेरान की जो मिट्टी है वो पूरी लाल है जैसे कि मैंने आपको बताए कि माथेरान जो है ऑटो मोबाइल फ्री हिल स्टेशन है यहां पर वहिकर अलाउड नहीं है तो इसकी बज़े से यहां पर जो आपको हवा मिलेगी एकदम शुद्ध हवा मिलेगी कोई भी मिलाउट जगह है प्योर ऑक्सिजन आपको चाहिए तो मातिरान में आओ शुद्ध हवा एकदम अभी में जिस पॉइंट पे खड़ा हूं यह है को रोनेशन पॉइंट अगर आप संसेट पॉइंट जा रहे हो तो रास्ते में आपको यह पॉइंट मिल जाएगा और यहां से भी हर एक पॉइंट से मोश्टी जो भी एक साइट के पॉइंट होते हैं अगर बनाया है तो एक बार जरू देखना चाहिए तो अभी मैं पहुँच चुका हूं संसेट पॉइंट के यहां पर और यहां से क्या खतरनाग भी दिख रहा है मतलब फॉप पुरा क्लीन हो गया है तो एकदों मस्त भी दिख रहे हैं यह देखिए क्या खतरनाग भी दिख रहा यार खतरनाग अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ गार्बेट पॉइंट गार्बेट पॉइंटों मैंने ट्रेक भी किया है वाट यह एक पॉइंट है तो वह भी आप देख लीजिए तो अभी मैं आपको लेके जा रहा हूँ पैनरोमा पॉइंट के यहाँ पर तो पैनरोमा पॉइंट जो है न यह एक्चुली जो पार्किंग पॉइंट है न दस्तुरी ना का वही से इसका रस्ता है तो आप क्या कर सकते हो या तो आप जब आते हो तो पहले इस पॉइंट क तुसके बार मातेरान जाके सारे पॉंट जddhकpiej सकते हो या तो सारे पॉंट जेखने के बाद यहां पर आकर दसुरिणाका पिर यह पॉंट देख सकते हो तो मैंने सारे पॉंट देक्boarding मातेरान के अलमुष्टथ अभी जाए लग Youब को कोई नहीं करना चाहिए अधे मैं पहुँच चुका हूं प्यानरोमा पॉाइंट चैसा कि बेख रहा हूं कि कोई नहीं दिखा है यहाँ पर कोई दिखा भी नहीं और ना कोई आते बिख रहा है ना मातिरान पुरा घुम लेते हैं तो धक जाते हैं और वापस चले जाते हैं इस पॉइंट को मातिरान के टूर प्लानर बजट की तो मेरे हिसाबसे मातिरान की जितने भी इपोईंट से सब कुछ कवर करने के लिए आपको दो दिन लगेंगे एक दिन में कवर करना पॉसिबल नहीं तो मैं दो दिन के आपका काने का हो उसके लगता है 1000 रुपय ौपर तो आपको 1000 रुपय तक जाएगा पर पर सिक्षार करो कि आप दो लोग तो एकली सोगे और आपका जो यहां जो गुमने का जो खर्चा है वैसे तो आप पुरा बाइवाक कवर कर सकते हो आपको कुछ गोड़ा बुड़ा लेने की जरूरत नहीं है लेकिन तो भी अगर आप गोड़े से कवर करना चाते हो तो उसका में 1000 रुपया बकेट लेता हूं तो मेरे इसाब से दो दिन का 3000 रुपया हो जाता है अगर आप एक दिन में कवर करना चाते हो तो आपको होटल ने लेना पड़ेगा आपको सिब खाने का पास्तो और अगर आप गोड़े से घुमना चाते हो उसका 1000 रुपया तो देड़ हजर में आपका काम हो जाएगा और मांसून है अब विंटर में भी आ सकते हो गर्मी मे यहाँ पर थोड़ी गर्मी पड़ती है बट मांसून इसे बेश टाइम टो विजिट मांतेरान तो दोस्तो कैसा लगा आपको मांतेरान इस्ट्रेशन पसंद आया ना तो मांतेरान जरूर आई आप तो चलो फिर इस वीडियो को में एक खतम करता हूँ अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करो शेर करो कमेंट करो चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो तो अभी चलता हूँ में जन मिलूंगा आपको एक नए लोकेशन के साथ एक नए एडवेंचर के साथ तब तक के लिए कीप ट्यार लिंग